तुला रासी वालों का आजी का रासी फल्ल यणी की 13 अक्टूबर 2020 का रासी फल्ल लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ 13 अक्टूबर 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है एकादसी नक्छत्र है मघा पक्छ है क्रिस्न पक्छ दिन है मंगल बार आजी के दिन सुर्य उदे का समय है 6 बजी के 20 मिनट में सुर्य अस्त का समय है 5 बजी के 33 मिनट में रितू है सरद आजी का दिन काल है 11 घंट 32 मिनट 10 से केंड का महिना है अस्विन आजी के दिन सुब समय सुरू होता है 11 बजी के 50 मिनट एम से 12 बजी के 20 मिनट पीएम तक असुब काल सुरू होता है 8 बजी के 49 मिनट एम से 9 बजी के 25 मिनट एम तक राहु काल सुरू होता है 3 बजे पीएम से 4 बजी के 26 मिनट पीएम तक दिसा सूल है उत्तर दिसा की ओर तो ये था आजी का पंचांग इस वीडियो के अंत में आपके आजी के दिन का अनुखा तोट का भग्यसाली रंग और भग्यसाली अंक है तो आप उसे भी देखें लेकिन सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें वीडियो के नीचे जय हनुमान कमेंट कर दें और वीडियो को बड़े ही ध्यान से सुनने का प्रियास करें सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके सुवास्त के बारे में मित्रों सुवास्त के द्रिष्टी कौन से आपका समय सामाननी रहेगा न जयाद बिहतर न जयाद खराब मित्रों आज के दिन जिस काम को करने से आपको खुसी मिले जिस काम को करने से आपको मानसिक सान्ती मिले आप वही काम करें अगर आप ऐसा करते हैं तो आने वाले समय के दोरान आपके जीवन में कहीं कोई पड़ेशानी नहीं होगा वैसे अगर आपके धन सम्पती की बात करें तो पैसों के द्रिष्टी कोन से आपका शमय बहुत ही जयादा बिहतर और सांधा रहे आज से पहले अगर आपका पैसा कहीं रुक गया था कहीं फस गया था तो आज के दिन अपने रुके हुए धन को आप प्राप्त करने का पड़ेश करें क्योंकि इस काम को करने में आपका शमय आपका भाग्य आपका शाथ अवश्य देगा मित्रों आप में से जो भी जातक जो भी दर्सक सामाजिक काड़े करता हैं समाज के लिए काम करते हैं तो आज के दिन भी आपको सामाजिक काम करना होगा समाज के लोगों की शहायता करने होगी अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आने वाले शमय के दोरान आपके सामाजिक जीबन में कहीं कोई पड़ेशानी नहीं होगा मित्रों आज से पहले अगर आपके प्रेम संबंध में कहीं कोई पड़ेशानी कहीं कोई समस्या था तो आज के दिन उस पड़ेशानी को खत्म करने का प्रयास आपको करना होगा अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आने वाले समय के दोरान आपके प्रेम संबंध में कहीं कोई पड़ेशानी नहीं होगा इसके बाद बात करते हैं आपके आज के दिन के अनोखे टोटके भाग्य साली रंग और भाग्य साली अंक के बारे में दोस्तों आज के दिन अपने समय को बिहतर और सांदार बनाने के लिए आप भगबान सनी देब का तेल से अभिशेक करें अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आने वाले समय के दोरान आपके जीबन में कहीं कोई पड़ेशानी नहीं होगा आज आपके लिए भाग्य साली अंक है पांच यनिकी भाइब आज आपके लिए भाग्य साली रंग है लाल और मैरून तो यही था आज के दिन का रासी फल तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सबस्क्राइब कर दें और वीडियो को आप हर जगा सेर कर दें धन्यवाद